जिस समीधान ने एक चायवाले को प्रधान मंत्री बना दिया, जिस समीधान ने एक दलित को राश्वपती बना दिया, आप उस समीधान को तोरने की बात कर रहे हैं। मोदी जी आप अपने मापप कहां पैदा हो थे, बता दीजी ना आप हमारे प्रधान मंतरिये आप जो बताएंगे हम भो बताएंगे अंबानी जी को, वहीं इससे कह रहे हूं अंबानी जी को, आदानी जी को, योर्डाणी जी को, अमिश्छाह जी को, किस दौकुमनेंट के बेसस पर आप नागरिकता दी हैं वो तमाम अवाम को बता दे हम भी वहीं बताएंगे उस Constitution पर जुवार हो रहा है उस Constitution की Article 14 पर जुवार हो रहा है जिसको तोड़ तोड़ कर तार पाक किया जा रहे उसके लिए हम हतेचाच कर रहे हैं मरकस की हुकोमत के प्रधान मंत्री और बीजेपी की जो लोग वाववाही करते हैं उनसे सवाल करती हूँ कि आप किस समीदान को तोड़ रहे हैं पहले इतिहास पढ़िए पहले समीदान पढ़िए यहां महाद देशी जो आप जियाह कर रहे हैं वो ना करिए सबसे पहले आप हिंगुस्तान में जो लोग रो रहें लहू लहान हो रहें पहले आप उसकी बात करिए हमारे प्रधान मंत्री जी बार बार कहते हैं ये मेरा देश है देश है ये देश को रोग है ल wastewater पूरे ये क्यों शर्मा रहे हैं ये मेरा सवाल है ये आप हमने डरा रहे ये धमका रहे हैं अगर जिन्ना की आज़ादी होती तो आज़ाद के नारी हम नहीं लगाते जिन्ना का खौप यह पूरा कर रहे हैं 1947 में सावरकार ने कहा था कि हिंदू राष्टर बनाएंगे और जिन्ना ने कहा था कि मुसल्मान राष्टर बनाएंगे आज जिन्ना का खौब हिंदुस्तान को मुसलिम मुक्त करकर बीजेपी की सरकार भाजपस सरकार जिन्ना के खौब को पूरा करें और फिर यह हमसे सवाल करें देखे भाई अगर हमें प्रधान मंत्री जीसे कोई आपति ने प्रधान मंत्री के जो जूटे जूले है उससे आपति है हमें अगर हमें इतना ही आपकी सरकार से हमें यह रहता हैं उन 2015 में आपको वोट नहीं देते NPR का जो सबसे पहला खदम बढ़ने वाला है वो NRC है क्योंकि PBIPO Board of Incident पर लिखा गया है कि NPR is the first step of the NRC NRC यह आने ही वाल है हम 2010 में भी NPR हुआ था लेकिन यह NPR से हम इसलिए मुखालिफ है क्योंकि इसमें 6 सवालात को आड किया गया अब का मुबाईल नमबर आड़ किया गया आपका वोटर आड़या आड़ किया गया आपका properस बुक कि आड़ किया गया आपके माबाप का कहां पैदा हो दोowan इस अ हम देश ग्रू रहे उनखो किस चीज पर किस बेसेस मेरी रहे मंकर अपना शिकायत हमाल प्रधान मंतरी जी से नहीं तो किसे करेंगे क्या पाकिस्तान जाकर करेंगे अगर सड़कों पर बैठनी की वज़े से दंगे होते तो जब शुरू हुआ था जब से दंगे होना चाहिए ता गंगे उस वक्त क्यों होते हैं जब डेहली में मोदी जैंट जी और अमिशा जी नहीं रहते हैं यह बताना चाहिए था न आपके खास चाहीते दोस्त प्रंप जी आये थे जब आप मुसल्मान का ताज महल दिखाते हैं तो मुसल्मान लहू लहान हो रहा था वो भी दिखाएए ना वो क्यों चुपाते हैं कहां गई थी देश की मीडिया कहां गई थी देली की मीडिया ट्रंप और मोडी की खदमत में लगे हुए थे लhu-लहान हो रहे है उनकी क्या? कि वो इंसना नही है? कि उनका लhu-लही है? सबसब बड़ा खेल है ना अमबाणी है अमबाणी ने 22 चेनलों को अपने ख़भजे में कर लिया है जिसकी वेवजह से मेडिया उसके ख़दमों पर चल रहे है मेरी मीडिया से गुजारिश है मीडिया अगर आपने इस हिंदुस्तान में पैदा हुआ है ना इस हिंदुस्तान की मिटी पर मरना चाते है ना किसी के तल्बे मच आठी अंग्रेज ना बनी इस खौम की खिरमत आपका फर्ज है खौम आपको क्यों देख रही है यह अवाम ही है मीडिया को उपर ले जा सकती है और मौधी जी से के जो सरकार अवाम ने जीताती है तो जुतवाती भी है यह अवाम ही है जीते हैं तो हार भी सकते हैं जीते हैं तो जीत भी सकते हैं फिर जुतवा भी सकती है